नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है let's inside YouTube channel पे। मेरा नाम है विजय। तो आज के इस वीडियो में आपको एक स्मार्ट कंट्रोलर के बारे में बताऊंगा जिसको आप अपने कूलर में लगा के पानी की बचत कर सकते हो, Humidity control कर सकते हो और जो कूलिंग कैपेसिटी होती है वो भी कम ज़्यादा कर सकते हो। तो ये जो डिवाइस है इसके अंदर एक माइक्रो प्रोसेसर एक आईसी लगी है, तो हम उसको खोल के देखेंगे। अभी मैंने सिर्फ इसका बाहर जो पेम्पलेट जिसके साथ में जो आता है उसमें से पढ़ा है। तो ये सिर्फ पंप में लगता है, जो कूलर के पंप होते हैं उसमें लग जाता है और इसकी कैपेसिटी 100 वाट की है। तो यदि आपके पास जो पंप है कूलर में लगा हुआ 100 वाट या उससे कम है तो आप इस डिवाइस को लगा सकते हैं। तो इसमें कुछ फंक्शन है, 5 स्टेप मिलेगी आपको 0 से लगा के। तो 1 स्टेप में यदि आप चलाते हो तो 1 मिनट तक ऑन रहेगा और 4 मिनट तक ये ऑफ रहेगा। तो बाकी डिटेल मैं आपको आगे बताऊँगा। बाकी इसमें कुछ खास नहीं है, आप चाहो तो वीडियो को पॉज करके ये पेम्पलेट था उसको आप पढ़ सकते हो। तो इसमें टोटल 4 वायर आपको दिख रहे होंगे। जो रेड वाला वायर है वो इनपुट का है और जो ब्लू वाला वायर है वो पंप में लगेगा। ये हमारा स्पेशल पंप है जो इंडो कंपनी का है। तो ये मेड इन इंडिया कंपनी का पंप है और मैं अधिकतर मेरे कस्टमर को इसी मेड इन इंडिया वाला पंप ही बेचता हूँ। तो मेरे पास एक कमेंट आई थी कि इस टाइप के पंप चाइनीज़ बनते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है, मेड इन इंडिया प्रोडक्ट भी बहुत सारे अवेलेबल है, लेकिन वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप चाइनीज़ प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो या मेड इन इंडिया वाला हाई क्वालिटी का पंप खरीदना चाहते हो, प्रोडक्ट खरीदना चाहते हो। तो ये जो पंप है मेड इन इंडिया का, इसकी प्लास्टिक क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम है, अच्छी कंपनी का है और अच्छा क्वालिटी भी मिलेगी। तो अभी हम पंप को कनेक्ट करेंगे। तो पंप को कनेक्ट करने के लिए इसमें जो ब्लू वायर दिए है उसको हमको पंप के दोनों ब्लू वायर से कनेक्ट करना है। तो इस जो डिवाइस है उसमें पूरी डिटेल दी हुई है, आपको कैसा इसको कनेक्ट करना है, कैसी वायरिंग करना है, सब कुछ आपको इसमें मिल जाएगा। तो वायर कनेक्ट कर लिए है और इसमें मैं 100 वाट का बल्ब भी लगाऊंगा, जिससे हमको मालूम पड़ जाएगा कि ये डिवाइस में जो लिखा है कि इसको आप 100 वाट तक लोड दे सकते हो, तो वो एक चेक हो जाएगा कि हम उसको टेस्ट कर लेंगे कि इसमें 100 वाट का बल्ब भी चल रहा है, साथ में पंप भी चल रहा है। और आपको भी देखने में सुविधा होगी कि पंप जब ऑन होगा तो आपको दिखाई नहीं देगा और आवाज़ आएगी वैसे पंप की। तो 100 वाट जब बल्ब ऑन होगा तो वो जलेगा, तो आपको क्लियर, बिल्कुल क्लियरली आपको समझ में आ जाएगा। तो जो इनपुट थी वहाँ पे मैंने 3 पिन कनेक्ट कर लिए, यहाँ से इनपुट 230 वोल्ट मिलेगा। तो इस टाइप का आपको कनेक्शन करना है। यदि आपको कनेक्शन करते आते हैं तो आप समझ गए होंगे, यदि आपको कनेक्शन करते नहीं आते तो आप जो जिस किसी भी इलेक्ट्रिशियन को बुलाएंगे तो उनको ये वीडियो दिखा दीजिए, तो वो भी समझ जाएंगे किस प्रकार से कनेक्शन करना है। तो इसमें आप देख सकते हो 5 स्टेप है और एक 0 वाला भी मिलता है, तो टोटल 6 स्टेप हो जाती है। यदि आप इसको 1 पे सिलेक्ट करते हो तो 1 मिनट तक ऑन रहेगा, बाकी 4 मिनट तक ऑफ रहेगा। यदि आप इसको 2 पे कनेक्ट, 2 पे सिलेक्ट करते हो तो 2 मिनट तक ये ऑन रहेगा और 3 मिनट तक ऑफ रहेगा। ऐसे ही 5 फंक्शन दिए तो 5 पे आप करोगे तो कंटिन्यू ये ऑन रहेगा, पंप ऑफ नहीं होगा। तो दोस्तों ये सिर्फ एक कंट्रोलर है जिसमें आप pump control कर सकते हो, ये कोई Remote controller नहीं है। मैंने इसमें का एक डिवाइस पिछले साल खरीदा था, वो Remote controller था और उसमें ये वाला फंक्शन भी दिया हुआ था। यदि आपको Remote controller ख़रीदना हो तो आप वो खरीद सकते हो। उसका वीडियो मैंने इसी वीडियो के आखिरी में जोड़ दिया है, तो यदि आप मेरे चैनल पे जाके देखना चाहो तो देख सकते हो। यदि नहीं मिल रहा है तो इसी वीडियो में आखिरी में मैंने वो वीडियो जोड़ दिया। जैसे ये वीडियो खत्म होगा तो वो वीडियो स्टार्ट हो जाएगा। उसके साथ में आपको रिमोट कंट्रोल भी मिलेगा और ये जो डिवाइस है इसके पूरे फंक्शन भी मिल जाएंगे। तो यदि आप रिमोट कंट्रोल वाला खरीदना चाहते हो तो आपको ये डिवाइस खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। यदि आपको रिमोट कंट्रोल वाला नहीं चाहिए, आपको सिंपल ये डिवाइस चाहिए तो आप ये भी खरीद सकते हो। इन दोनों ही डिवाइस के लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जाके खरीद सकते हो। दोनों ही लिंक Amazon के होने वाली है, तो आप Amazon से खरीद सकते हो। तो इनकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है, तो आप वहाँ जाके खरीद सकते हो। इनकी प्राइस भी देख सकते हो कितनी प्राइस है, इनकी प्राइस कम ज़्यादा होती रहती है। तो इसी वीडियो में मैं आपको इसको Inside करके दिखा देता हूँ। जो उसका माइक्रो प्रोसेसर वाली जो आईसी है वो उन्होंने इसको छुपा दी है, क्योंकि आजकल का समय मोनोपोली वाला होता है। यदि वो सबको बताने लग जाएंगे तो कोई भी ऐसा डिवाइस बना के बेच सकता है। तो इस प्रकार से उन्होंने इसको छुपा दिया है। और बाकी इसमें आप देख सकते हो जो जो कंपोनेंट लगे हैं, यदि हम इसको खुद बनाना चाहें तो बना सकते हैं, लेकिन इसकी कीमत काफ़ी ज़्यादा पड़ जाएगी, तो इसलिए बनाना किफ़ायती नहीं रहेगा। तो आप इस प्रकार से डिवाइस खरीदना चाहते हो तो खरीद सकते हो। और इसके अंदर किस प्रकार से क्वालिटी वाइज इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं कंपोनेंट, तो ये क्वालिटी है। नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है let's inside YouTube channel पे। मेरा नाम है विजय। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको रिमोट कंट्रोलर, वो भी कूलर का रिमोट कंट्रोल के बारे में बताऊंगा। ये रिमोट कंट्रोल आप जो देख रहे हो सिर्फ रिमोट कंट्रोल ही नहीं है, इसमें एक दो फंक्शन और है एक्स्ट्रा, इसमें मैं आपको बताऊंगा। तो ये रिमोट कंट्रोल मैं पाँच छः दिन से यूज़ कर रहा हूँ और इसका वीडियो मैंने पहले से बना लिया था और इसका ऑडियो मैं बाद में इनपुट कर रहा हूँ। पूरा रिव्यू पूरा मैंने चेक किया, चलाने के बाद आपको इसका रिव्यू दूंगा। और यदि आपको ये खरीदना हो तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, तो वहाँ से आप खरीद सकते हो। लेकिन उसके पहले आप वीडियो जरूर देखिए कि आपका काम का है या नहीं है। तो दोस्तों ये जो कंट्रोलर है ये सपोर्ट करता है 400 वाट की मोटर, जो आपकी फ़ैन मोटर रहती है उसको सपोर्ट कर लेगा मैक्सिमम 400 वाट। और जो उसका वाटर पंप है ये 100 वाट तक, मैक्सिमम 100 वाट तक सपोर्ट करता है। तो आपके कूलर में यदि इतनी पावर रेटिंग है तो आप इसको खरीद सकते हो। और जो उसकी कुछ विशेषता है, मैंने स्क्रीन पे इसकी विशेषताएँ रख दी है, तो आप वहाँ से देख सकते हो। तो इसकी कुछ विशेषता है और इसकी कुछ विशेषता जो अच्छी है, जो मेरे को ज़्यादा अच्छी लगी वो आपको ज़रूर इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस प्रकार से ये रिमोट कंट्रोलर है, इसकी इसमें Humidity Controller भी हो जाता है, इसमें पावर और पावर और वाटर सेव कर सकते हो आप। वो कैसे करोगे मैं आपको आगे बताऊँगा। इसमें तीन बटन आप देख देख सकते हो। मैन्युअली यदि आपको इसका ऑफ करना है, फ़ैन की स्पीड कम ज़्यादा करना है या पंप का Humidity control करना हो, इसका फंक्शन मेरे को पता चला Humidity control करने का, जो उसका पंप का है Humidity control कर सकते हैं हम। आप जैसा देख सकते हो इस प्रकार से इसका रिमोट, उसमें फ़ैन पंप टाइमर दिया हुआ है, जैसा मैं बता रहा था एक दो फंक्शन इसके है। इसका टाइमर वाला फंक्शन है, स्लीप मोड वाला फंक्शन है, काफ़ी अच्छा फंक्शन है। तो जो इसका पंप है ना, इसमें आप Humidity control कर सकते हो। तो Humidity control कैसी होगी, तो इसमें पाँच स्टेप तक Humidity control कर सकते हो आप, वो मैं आपको आगे वीडियो में बताऊंगा। इसके पहले मैं आपको बता दूं, जो ये मोटर देख रहे हो आप, इसके एग्जॉस्ट एग्जॉस्ट फैन के फ़ैन मोटर है ये, तो ये 140 वाट की है, इसमें ऐसा लिखा हुआ है, पर जब ये चलता है ब्लेड लगा के जब हम इसमें चलाते हैं तो ये 200 या 250 वोल्ट से ज़्यादा लेता है, वॉट 250 वॉट से ज़्यादा लेता है। और ये हमारा पंप है जो कि 20 वॉट का है। तो दोनों को मैं चला के बताऊंगा और इनकी स्पीड भी कंट्रोल करके बताऊंगा। जो फैन मोटर है उसकी स्पीड भी आपको कंट्रोल करके बताऊंगा। और ये हमारा टू पिन, इसको हम कनेक्ट करेंगे हमारे सर्किट में। तो इस प्रकार से मैं आपको वायरिंग बता रहा हूँ।
तो इसकी आपको मैं स्पीड कैसे चेक करके बताऊंगा, इसकी स्पीड मैं आपको पावर मीटर में चेक करके बताऊंगा, क्योंकि आप ऐसा देखोगे तो आपको नज़र नहीं आएगा कि स्पीड कम ज़्यादा हो रही नहीं हो रही। इसमें स्पीड आप नाइन स्टेप तक नाइन स्टेप नाइन स्टेप तक इसकी स्पीड आप कंट्रोल कर सकते हो। तो आ, तो नाइन स्टेप बहुत होती है कि इसकी स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए। नाइन स्टेप दिए one two three four five six seven eight nine तक आप कर सकते हो। और जो पंप है उसमें फाइव स्टेप तक आप इसका जो Humidity control है वो कर सकते हो। और ये उसका जो कंट्रोलर है उसकी जो वायरिंग है, पूरी वायरिंग इसके बॉक्स के पीछे पूरी लिखी हुई है कि आपको कैसे वायरिंग कहाँ पर जोड़ना है। तो रेड वाला वायर डायरेक्ट 230 वोल्ट पे लगेगा, येलो वाला वायर जो है इसमें जो पीछे जो लिखा हुआ है येलो, जो कलर कोडिंग जो उसमें दी वो येलो वाला वायर आपकी मोटर में लग जाएगा और जो ब्लू वाला है वो पंप में लग जाएगा। इस प्रकार से मैं कनेक्शन कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए। तो ये जो रेड वाला वायर डायरेक्ट 230 वोल्ट पे लगेगा, इसमें किसी भी तरह का ऐसा कोई वायर नहीं है कि ये कॉमन वायर है कि सभी का एक वायर यहाँ लगेगा। इसमें सबके डेडिकेटेड वायर दिए हुए हैं, 230 वोल्ट में कनेक्ट करने के अलग और पंप में कनेक्ट करने के अलग। फिलहाल मैं अभी पंप कनेक्ट कर रहा हूँ, आप वीडियो में देख सकते हैं। तो ये पंप कनेक्ट कर रहा हूँ, पंप के दो वायर दिए और पंप के दो वायर से इसको कनेक्ट कर लो। दो जो ब्लू वायर दिए जो सर्किट बोर्ड के पंप के, और हम पंप के डायरेक्ट दो वायर कनेक्ट कर लेंगे, सिंपल है। इसी प्रकार से जो येलो वाले जो दो वायर दिए हैं तो आपको मोटर के दो वायर इसमें कनेक्ट करने हैं, सिंपल है। तो इस प्रकार से वायरिंग है, इसके बॉक्स के पीछे पूरी वायरिंग दी है। ये जो सर्किट मैंने मंगवाया है ये इसमें वाटर लेवल का बोर्ड नहीं है। यदि आप ख़रीदना चाहते हो तो इसमें वाटर लेवल भी मिल जाता है, पर वो मुझे इतना कुछ खास लगा नहीं तो मैंने वो ख़रीदा नहीं वाटर लेवल का, और वो ज़्यादा कीमत भी थी, इसकी कीमत भी कम है। वैसे मैंने इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप वहाँ से खरीद सकते हो, क्योंकि ये मैंने अच्छे से चेक किया है, चलाया है, इसलिए मैं आपको इसकी लिंक दे रहा हूँ और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। वैसे तो अमेज़न पर बहुत सारे इस टाइप के सर्किट बिकते हैं, पर मैंने वो सब चेक नहीं करे, इसको मैंने अच्छे से चेक किया, चलाया है, मुझे बहुत बढ़िया लगा, इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूँ और आपको कह भी रहा हूँ कि यदि आपको यही का यही खरीदना हो तो इसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है, आप वहाँ से खरीद सकते हो। तो दोस्तों ये वीडियो अब मैं आपको इसको इस वीडियो में आपको मैं पूरा पूरा चेक करके बताता हूँ। तो ये हमारा जो पावर मीटर हम इसको कनेक्ट करेंगे, हम ये भी देखेंगे कि सर्किट कितना पावर कंज्यूम करता है। यदि आप पंप और फैन को ऑफ रखते हो, सिर्फ सर्किट बोर्ड ऑन रहता है, तो ये ये सर्किट बोर्ड कितनी पावर कंज्यूम करता है। तो ये सर्किट बोर्ड पावर कंज्यूम करता है आधा watt, point four seven watt consume करता है, जो कि बहुत कम है। और आप कोई सा भी सर्किट बोर्ड ले लो, कम से कम इतना तो खर्च करता ही है। यदि आप air conditioner का सर्किट बोर्ड सर्किट बोर्ड देखोगे वो पाँच वॉट तक पावर कंज्यूम करता है। और ये हमारा कूलर का सर्किट बोर्ड है जो कंट्रोलर है, फैन की स्पीड कंट्रोल करता है, पंप की Humidity control करता है, स्लीप मोड है इसमें, और अच्छा इसमें काम है। इसका रिमोट भी बहुत अच्छी क्वालिटी का, सर्किट बोर्ड भी अच्छी क्वालिटी का। और ये आपको सिर्फ जब ये आइडियल पे रहता है तो पॉइंट फाइव वाट कंज्यूम करता है, मतलब बहुत कम, एक वाट से भी कम। और आप देख सकते हो, अब मैं इसको चला के दिखा रहा हूँ आपको। अब इसकी फैन, हम अभी अभी आप देख सकते हो पंप ऑन है, छः वाट जो कंज्यूम हो रहा है पावर, ये पंप का है।
तो जो पंप हमारा 20 वाट का है, पर इसमें 6 वाट ही कंज्यूम कर रहा है, क्योंकि उस पर लोड नहीं है, उसमें भी पानी नहीं है। यदि पानी उसमें आएगा तो वो उसमें लोड बढ़ जाएगा और इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा कंज्यूम करेगा। जो उसकी मैक्सिमम इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम है वो 20 वाट है। तो अभी देख सकते हो मैंने सर्किट बोर्ड से रिमोट से पूरा ऑफ कर रखा है और अब मैं फ़ैन को स्टार्ट करता हूँ, सिर्फ फ़ैन को, पंप को मैंने ऑफ कर दिया है। आपको ऑडियो में दोनों की ऑडियो ऑडियो नहीं आएगी क्योंकि उस समय नॉइज़ बहुत ज़्यादा थी, तो मैंने ऑडियो उसका ऑफ कर रखा है। तो आप देख सकते हो जो थ्री स्टेप पे कितने वोल्ट ले रहा है, थ्री स्पीड पे चल रहा है ये। इसको मैं बढ़ाता हूँ, फोर स्पीड करता हूँ तो आप देख सकते हो फोर पे कितना पावर कंज्यूम हो रहा है, एक सौ पाँच वाट फोर पे कंज्यूम कर रहा है। तो मतलब ये इतनी हेवी मोटर को भी कंट्रोल कर सकता है। तो आप देख सकते हो बहुत अच्छा है कूलर के लिए, ये आप कूलर के लिए यूज़ कर सकते हो। सिक्स स्पीड पे आ गया हूँ मैं, सेवन पे आ गया हूँ, तो सेवन पे आप देख सकते हो कितना पावर कंज्यूम हो रहा है। नाइन पे आ रहा हूँ, तो मतलब ये क्या कर रहा है कि इसकी स्पीड कम कर रहा है। स्पीड कम होगी तो पावर ऑटोमेटिक कम कंज्यूम करेगी मोटर, तो उस प्रकार से इसकी स्पीड कम होगी, ज़्यादा होगी। आपको पूरा एकदम एक्सप्लेन कर रहा हूँ। यदि मैं इसमें ब्लेड लगा के या किसी कूलर में फिट करके बताता तो इतना अच्छा एक्सप्लेन नहीं हो पाता जिस प्रकार से मैं पावर मीटर से आपको बता रहा हूँ कि पूरा सिस्टम कैसे काम करता है। इसमें स्लीप मोड भी है, आप इसमें स्लीप मोड डाल सकते हो, टाइमर भी है, इसमें आप टाइमर फिट कर सकते हो। नाइन नाइन आवर्स तक का टाइमर लगता है और मिनिमम वन आवर्स का टाइमर रहता है, तो अप टू नाइन आवर्स तक का आप टाइमर डाल सकते हो, ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। उसके बाद जो उसका पंप का फंक्शन है ना, पंप का फंक्शन मेरे को बहुत अच्छा लगा। पंप की स्पीड नहीं कम ज़्यादा होती है, पंप के पंप की जो दी फाइव स्टेप में Humidity control कर सकते हो। यदि आप पंप का आप पंप की सेटिंग वन पे करते हो तो क्या होगा कि पंप बहुत देर तक, मतलब ज़्यादा समय तक पंप ऑफ रहेगा और कुछ समय के लिए ऑन होगा, जिससे क्या होगा कि ह्यूमिडिटी बहुत कम फैलेगी। और यदि आप इसको फाइव पे कर दोगे तो पंप बहुत ज़्यादा समय तक ऑन रहेगा और कुछ ही कम सेकंड के लिए ऑफ होगा, तो उससे ह्यूमिडिटी बढ़ जाएगी और पंप ज़्यादा टाइम तक ऑन रहेगा। और फिलहाल तो हम कूलर में पंप ऑन ही रखते हैं पूरे टाइम, वो ऑफ होता ही नहीं है क्योंकि उसमें हमने कोई सर्किट जोड़ा ही नहीं होता है। यदि आप ये सर्किट कनेक्ट कर लोगे तो आपका पंप भी कंट्रोल कर सकते हो, आप इसमें Humidity control कर सकते हो, आप उससे टेम्परेचर भी आप कम ज़्यादा करके कम एडजस्ट कर सकते हो, आप इसका टेम्परेचर भी ह्यूमिडिटी से टेम्परेचर एडजस्ट हो जाता है। फिलहाल तो ह्यूमिडिटी की स्टार्टिंग में शिकायत नहीं रहती, जब जब समर सीजन स्टार्ट होता है, जब जब ह्यूमिडिटी बढ़ती है, जब बारिश का मौसम आ जाता है, जब बरसात होती है तो ह्यूमिडिटी बढ़ती है, जब आप इसका फंक्शन का यूज़ कर सकते हो। फिलहाल तो अभी पंप आपको चालू ही रखना पड़ेगा, तभी कूलिंग अच्छी होगी। पर लेकिन यदि पंप ज़्यादा चालू रहता है, कहने का मतलब ये है कि पंप ऑफ आप कर दोगे थोड़े समय के लिए और थोड़े समय के लिए पंप ऑन कर दोगे, उस समय कूलिंग ज़्यादा होती है। आपने ट्राई करके देखना, यदि आप ये सर्किट ले रहे हो तो आपने इसको एडजस्ट करना, फाइव स्टेप तक इसमें ह्यूमिडिटी एडजस्ट करने का फंक्शन है, तो आप देख सकते हो कि आपको कौन सी स्टेप में ज़्यादा कूलिंग मिल रही है। वन स्टेप में मिल रही है, सेकंड स्टेप में मिल रही है, थर्ड स्टेप में मिल रही है, फिफ्थ स्टेप स्टेप में आपको ज़्यादा कूलिंग मिल रही है। आप उस प्रकार से पंप को कंट्रोल कर सकते हो ह्यूमिडिटी जैसे। तो ये ये जो सर्किट है, रिमोट कंट्रोल तो आपको उसमें मिलता ही है और ह्यूमिडिटी मिलता है, स्लीप मोड मिलता है, इसमें आपको टाइमर मिलता है, तो इतने फंक्शन आपको एक्स्ट्रा मिलते हैं। दोस्तों इस प्रकार से ये सर्किट मैंने जो ये कंट्रोलर आपको बता दिया है।
रिव्यू दे दिया है। तो आप मुझे बताइए कि आपको ये सर्किट बोर्ड जो कंट्रोलर है आपको वो कैसा लगा, और इसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी, आप चाहो तो वहाँ से खरीद सकते हो। आपको मैंने यही यही जो सर्किट बोर्ड जो मैंने खरीदा इसी की आपको लिंक दूंगा, बाकी दूसरे की नहीं दूंगा। तो आप डायरेक्ट देखना चाहते हो तो ये खरीद सकते हो वहाँ से यदि आपको पसंद आ रहा है तो। और ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में, और वीडियो को लाइक कर दीजिए, और यदि आप पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।